नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और कंसेप्ट समझेंगे जो लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन किया उससे आगे। देखो ये क्वेश्चन मैंने वैसे करा दिया है आपको, मेरे को ध्यान था कंसेप्ट, लेकिन मैंने आपको बोला था कि मैं इस कंसेप्ट को भी कराऊंगा और फिर आपको ये क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन जो मैंने आपको क-, करवाया क्वेश्चन वो सेम कंसेप्ट, मुझे थोड़ा डाउट था बस, इसलिए मैंने आपको वहाँ पर बोला कि आप चेक कर लेना। बाकी इसका आंसर सी रहेगा और जो मैंने कंसेप्ट, जो मैंने आपको कंसेप्ट बताया था वो बिल्कुल सही था। कंसेप्ट क्या, क्वेश्चन जिस तरीके से करवाया था वो सही था, ठीक है। आज हम वो कंसेप्ट समझेंगे, वो क्या कंसेप्ट था। देखो सबसे पहले इसको कवर कर लेते हैं भाई, ज़िंदगी में कंसेप्ट होना चाहिए भाई। सबसे पहले है मीडियल ट्रायंगल, ठीक है। अब आप पहले एक ट्रायंगल बना लो, बढ़िया सा सुथरा सा, ए बी सी डी और ई, ठीक है। और भाई ये पैरेलल लाइन है इसकी, मतलब ये मिड पॉइंट है, डी और ई इनके मिड पॉइंट है, ये इसके, ये इसके, ये इसके, ठीक है जी। तो ये छोटे बड़े ट्रायंगल सिमिलर हो गए, हाँ हो गए। ए बी सी का एरिया अगर चार यूनिट है, जो पूरा ट्रायंगल है इसका एरिया चार यूनिट है, लेट कर लेते हैं चार यूनिट है, तो ट्रायंगल ए डी ई का एरिया क्या होगा। वी नो किसी भी ट्रायंगल में मिड पॉइंट, ये हमारे मिड पॉइंट है, तो ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर, भाई एक लेंथ को दो टुकड़ों में बांट देती है, एक मिड पॉइंट दो एक लेंथ को दो बराबर भागों में बांट देती है। तो छोटे बड़े जो ट्रायंगल हैं भैया, ये triangle, triangle A D E और ट्रायंगल ए बी सी क्या हैं, ये भैया सिमिलर हैं। कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो अगर हम माने, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो एक रेशो दो है, लेट कर लेते हैं, कोरस्पॉन्डिंग साइड होती हैं ये, ठीक है, ये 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 कोरस्पॉन्डिंग साइड्स होती हैं, इनका रेशो हमने मान लिया एक रेशो दो है, तो एरिया का रेशो एक रेशो चार होता है। एरिया का रेशो क्या होता है भैया, स्क्वायर कर दो, एक का स्क्वायर रेशो दो का स्क्वायर, एक और ये आ जाएगा। तो एरिया का ये होता है, एरिया का रेशो, कोरस्पॉन्डिंग साइड है उनका स्क्वायर कर दो तो एरिया का रेशो आ जाता है, सीधी सी बात है। और बड़े ट्रायंगल का हमें एरिया बोल रखा है कितना भैया, चार, मतलब ये कितना गुना ज़्यादा है, एक गुना, तो ये छोटे ट्रायंगल का भी एरिया कितना हो जाएगा भैया, एक गुना, मतलब एक आ जाएगा, सीधी सी बात है भाई। जो ए डी है उसका जो एरिया आएगा वो कितना आएगा, एक आ जाएगा। ये बेसिक कंसेप्ट था जो मैंने आपको बताया है, ये चीज़ आप ध्यान रखना भाई। जब मीडियल ट्रायंगल क्या होता है, ये एक ट्रायंगल हमें एग्जाम में बोल देगा क्वेश्चन में, ये एक ट्रायंगल है, डी और इस लाइन के ये मिड पॉइंट है, और ये मिड पॉइंट है तो आपके माइंड में आनी चाहिए ये लेंथ इसके बराबर होगी, ये लेंथ इसके बराबर होगी, सीधी सी बात है। अब आप ये देखो भैया मिड पॉइंट है तो जो छोटा ट्रायंगल होगा और ये जो बड़ा ट्रायंगल है ये सिमिलर हो गई, तो कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होगा, बराबर होगा। और कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो जो होगा, और बोल दे कि एरिया का रेशियो निकालो तो एरिया का रेशियो क्या होता है भैया, उसका स्क्वायर कर दो तो वो एरिया का रेशियो आ जाता है। उसके बाद है भाई सेकंड केस, सेम सा ही है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये देखो आ, ये ट्रायंगल ए बी और सी, डी और ये तो मिड पॉइंट हैं बिल्कुल ठीक है, ए बी और ए सी के ऊपर। अगर हमारा बी सी के ऊपर भी एक मिड पॉइंट हम रख दें एफ, ठीक है भाई, ये भी मिड पॉइंट, ये भी मिड पॉइंट, ये भी मिड पॉइंट, कभी आप सोचो मिड पॉइंट नहीं है, बी सी के ऊपर एफ एक मिड पॉइंट है, तो ट्रायंगल ए बी सी और triangle B D F, B D और एफ ये, ठीक है। अब हमें बोल दे कि भैया जो ट्रायंगल पूरा बड़ा ए, ए बी सी और बी डी एफ का एरिया का रेशियो बताओ, तो आप सबसे पहले ये देखना ये मिड पॉइंट है। अच्छा, तो छोटा ट्रायंगल और बड़ा ट्रायंगल का एरिया का जो रेशियो होगा वो वन रेशियो फोर होगा। जो छोटा ट्रायंगल है ये इसका, और जो पूरा बड़ा ट्रायंगल है ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल बी डी एफ, इनका एरिया का जो रेशियो होगा वो रेशियो होगा भाई छोटे का वन और बड़े का फोर। ये बात आप ध्यान रखना चाहिए। तो पूरे ट्रायंगल का जो बड़ा ट्रायंगल है उसका एरिया हो गया हमारा चार, और जो छोटा ट्रायंगल है बी डी एफ उसका हो गया भैया एक। भाई सीधा सा है, अगर मिड पॉइंट आपको ये बोल दे ना एफ बी और इनको मिला दे और बोले भैया छोटे बड़े ट्रायंगल का एरिया का रेशियो बताओ, तो आप ये ध्यान रखना ऑलवेज रहेगा, स्टैंडर्ड है, ठीक है। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना कि भैया इसका रेशो होगा छोटे का वन और इसका होगा फोर। भाई क्वेश्चन में बोल देगा कि बड़े का जो एरिया है वो चार यूनिट है तो छोटे का होगा वन यूनिट। अगर ये केस है, इस सिचुएशन में हमारा ट्रायंगल बना हुआ है मिड पॉइंट पे। उसके बाद भाई कंसेप्ट है हमारा सेम ही है ये कंसेप्ट, बस मैं मिड पॉइंट अलग अलग कर रहा हूँ ना, पैरेलल लाइन और मिड पॉइंट ए बी और सी, ठीक है, ये डी और ये ई, और ये हमारा मिड पॉइंट है भाई। ये कभी आप सोचो मिड पॉइंट नहीं, मिड पॉइंट है ये, ई से डी से हमारा ये एफ हो गया, इसको मिला दिया इसको मिला दिया, ये लाइन ये पैरेलल, ये लाइन इसके पैरेलल, ये लाइन इसके पैरेलल, ठीक है जी, हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रायंगल ए बी सी यहाँ पे पूरा बड़ा ट्रायंगल है। Triangle F E C, F E C ये वाला ट्रायंगल छोटा है, इसका एरिया क्या होगा भाई, अगर पूरे बड़े का चार है तो इसका एक होगा। अच्छा जी, पूरे ट्रायंगल ए बी सी का एरिया चार है तो ट्रायंगल डी बी एफ इसका एरिया क्या होगा, इसका भैया एक होगा। पूरे ट्रायंगल ए बी सी का एरिया चार है तो इस ट्रायंगल ए डी ई का एरिया क्या होगा भाई, ए डी ई का भी एरिया वन होगा, हाँ जी होगा। तो ट्रायंगल डी ई एफ इसका एरिया क्या होगा आप ये बताओ। देखो ट्रायंगल ए बी सी का एरिया भाई मिलके क्या बना, इसका एरिया, इसका एरिया, इसका एरिया और इसका एरिया बन मिलके बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा? हाँ जी, हमें तीन का पता है, चौथे का क्या होगा, पूरे का पता है, पूरे का है चार, और इस ट्रायंगल, इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल का एरिया पता है, तो पूरे में से हम इन तीनों का एरिया घटा देंगे, इनका एरिया इसका one plus one plus two plus में वन थ्री, थ्री घटा देंगे तो इस ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा, इसका भी क्या होगा भाई, एक होगा। और इसी को बोलते हैं मीडियल ट्रायंगल। ये जो हमने डायग्राम बनाया, ये जो सोल्व किया, इसी को बोलते हैं इस ट्रायंगल को मीडियल ट्रायंगल। और triangle D E F, D E F is Medial triangle of triangle ABC, ये जो डी ई एफ है ये मीडियल ट्रायंगल है पूरे बड़े ट्रायंगल ए बी सी का, और इन चारों ट्रायंगल का एरिया बराबर होगा। ये बात आप ध्यान रखना, अगर मिड पॉइंट है इन तीनों रेखाओं के ऊपर तो जो ये ट्रायंगल बनेंगे इनका जो एरिया होगा, इनका एरिया का जो रेशियो होगा वो बराबर होगा भाई, समझे। इनका जो एरिया होगा वो बराबर होगा। कभी आप एरिया का रेशियो भी और एरिया भी वो बराबर होगा। रेशियो बोले तो रेशियो की फॉर्म में और एरिया बोले तो एरिया की फॉर्म में वो बराबर होगा। आप कह सकते हो ट्रायंगल, अ, डी ई एफ ये बराबर होगा, इसका एरिया, एरिया का रेशियो बराबर होगा ट्रायंगल ए डी ई, ठीक है, A D E, triangle, uh, D E F और ट्रायंगल एफ ई सी, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। और एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, area of triangle D E F का एरिया निकालने का, वैसे ट्रायंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होगा इसका, तो इसका होगा भाई one by fourth, fourth part है ना पूरे ट्रायंगल का, चार ट्रायंगल बन रहे हैं तो ये क्या है फोर्थ है, तो वन बाई फोर भाई टोटल कितना है एक दो तीन चार, तो इसका निकालना है one by fourth, one by fourth into में area of triangle A B C, जो बड़े ट्रायंगल है ना भाई, इस, इस ट्रायंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, जो बड़ा ट्रायंगल है उसका एरिया का वन फोर्थ कर दो, सीधी सी बात है, और ज़्यादा कंफ्यूजन होगा ही नहीं, तो ये आप ध्यान रखना। अच्छा, उसके बाद पेरीमीटर पे आ जाओ भाई। पेरीमीटर क्या होगा इस ट्रायंगल का, ट्रायंगल डी ई एफ का, तो इसका भाई पेरीमीटर होगा A B by two plus में B C by two plus में ए सी बाई टू। अब ये क्यों होगा देखो, ए बी पे आ जाओ, ठीक है भाई, बी ए सी पे आ जाओ, इनका क्या है, जो ये है ये पैरेलल है तो ये रेखा भी पैरेलल होगी भैया, जो लेंथ इसकी होगी वही इसकी होगी, जो लेंथ इसकी होगी वही इसकी होगी, जो लेंथ इसकी होगी वही उसकी। कहने की बात है, ए इसकी जो साइड होगी ना ए बी की, इसका हाफ कर दो, ए सी है उसका हाफ कर दो, बी सी है उसका हाफ कर दो, ये इन तीनों के लेंथ के बराबर होंगे, ठीक है, हाफ करने के बाद। तो पेरीमीटर क्या है, ट्रायंगल की तीनों साइड का योग कर दो। अब योग करोगे तो भैया यहाँ पे क्या हो जाएगा, means one by two of perimeter of triangle A B C. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, अगर ऐसे नहीं लिखना तो आप कह सकते हो जो बड़ा ट्रायंगल है उसका जो पेरीमीटर होगा उसका आप हाफ कर दो, वो आ जाएगा इस ट्रायंगल का पेरीमीटर। ठीक है भाई, होप आपको ये समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट थे वैसे। अब आ जाओ भाई क्वेश्चन के ऊपर। वैसे ये क्वेश्चन मैंने करा दिया आपको पीछे बिना कंसेप्ट बताए, लेकिन फिर भी देख लो भाई, ट्रायंगल ए बी सी, वैसे मैं इसको कलम बिना ही कर सकता था, देखो कैसे। ट्रायंगल ए बी सी है, ये डी और ई क्या है, मिड पॉइंट है हमारे ए बी और ए सी के ऊपर, ठीक है, और बी सी के ऊपर भी एक एफ पॉइंट है। रिस्पेक्टिवली बी सी जो है, बी सी, बी सी ये है 25.6, सी ए है हमारा भाई 18.8 और ए बी है 20.4। What is the perimeter of triangle D E F, D E F इसका पेरीमीटर बताना है। तो मैंने अभी पेरीमीटर, अच्छा उसमें अलग था, आ, उसमें पेरीमीटर पूछा था ना, मैं भी पता नहीं, लास्ट वीडियो में मैंने यही क्वेश्चन कराया सेम, पेरीमीटर पूछा था क्या? देखो पेरीमीटर का कराने, हाँ पेरीमीटर ही पूछा था। देखो इसका क्या फॉर्मूला था, मैंने आपको बताया था कि बड़े ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होगा उसका हाफ कर दो। बड़े ट्रायंगल की लेंथ हमें गिवन है, इसका पेरीमीटर क्या होगा, बीस प्लस में बीस पॉइंट चार प्लस में अठारह पॉइंट आठ प्लस में पच्चीस पॉइंट छः। अब इनका सम करोगे क्या आएगा भाई, अठारह और छः चौदह, चौदह और चार अठारह, एक पाँच और आठ और पाँच तेरह, तेरह और एक चौदह, अच्छा जी, और एक पावर दो और एक तीन, तीन और एक चार, चार और दो छः, चौंसठ पॉइंट आठ आ गया। इसका हाफ कर दोगे तो भैया इस छोटे वाला जो ट्रायंगल है इसका पेरीमीटर आ जाएगा, बीच में है जो, तो हाफ करने के बाद क्या आएगा, दो तीन छः, दो दूनी चार, दो क्वेश्चन का आंसर होगा। उसके बाद है ये क्वेश्चन, ये triangle A B C A mains के क्वेश्चन है भाई, अच्छे हैं, कुछ प्री के भी हैं, ठीक है। बी सी हमारी बोल दी है चौबीस, एरिया ऑफ ट्रायंगल is, इस ट्रायंगल का एरिया में बोल दिया एक सौ बीस, ए डी क्या है, लंब है बी सी के ऊपर, ए बी सी के ऊपर मतलब ए डी लंब है, तो ये डी मिड पॉइंट है, ठीक है जी। Find the distance between mid point B D और ए सी का जो है इनका डिस्टेंस बताना है, between mid point in B D का और डी सी का इसका डिस्टेंस बताना। तो क्या हम बता नहीं सकते? हाँ बता सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी हिम्मत लगेगी। देखो भाई यहाँ पे एक चीज़ हमने गलत कर दी कि जो डी है ना वो मिड पॉइंट नहीं है, वो परपेंडिकुलर ज़रूर है लेकिन वो मिड पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो आप कभी इसको मिड पॉइंट मान लो। मैं ये डायग्राम फिर से ड्रॉ करता हूँ, ये मैंने थोड़ा सा, क्योंकि अगर मिड पॉइंट बोलता तो मिड पॉइंट है ना, मिड पॉइंट बोला ही नहीं, अब ज़रूरी नहीं थोड़ी ना है कि भाई वो मिड पॉइंट होगा। अब यहाँ से बीसी के ऊपर परपेंडिकुलर डाल दिया, ठीक है, ये भैया मिड पॉइंट नहीं है, है परपेंडिकुलर ही है, नब्बे डिग्री का है, लेकिन ज़रूरी नहीं है ये मिड पॉइंट है। अच्छा अब मिड पॉइंट, तो find the distance between mid point of B D, B D का मिड पॉइंट एंड ए सी, समझ रहे हो आप बात को। ए सी, एक तो ए सी का अब मिड पॉइंट, इनके बीच का मिड पॉइंट बताना है भाई। ए सी का जो मिड पॉइंट होगा उसका और जो बी डी है इसके बीच में मिड पॉइंट, तो बी डी के बीच में मिड पॉइंट कहीं यहाँ से होगा भाई, जो बी सी का मिड पॉइंट है वो कहाँ से होगा, यहाँ से होगा। अच्छा अब यहाँ पे हमने एक मिड पॉइंट ले लिया, एक ए सी के ऊपर यहाँ पे ले लिया मिड पॉइंट, इसका नाम रख दिया क्यों, ए ए बी का ये मिड पॉइंट मान लिया हमने, अपनी मर्जी से माना ये पी, इनको आपस में मिला दो, ठीक है भाई, ये मिला दिया। अच्छा हमें गिवन क्या है, एरिया गिवन है ट्रायंगल ए बी सी का, तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है भाई, एरिया का फॉर्मूला होता है ट्रायंगल का वन बाई टू इंटू में बेस इंटू में हाइट। एरिया हमें गिवन एक सौ बीस, वन बाई टू बेस कितना भाई, बी सी की लेंथ हमें चौबीस गिवन है, ठीक है, चौबीस गुना में एच।
तो इसको आप उधर लेके जाओगे, इसको काट दो बारह से, ठीक है, और बारह से ये कट जाएगा, बारह एकम बारह, ठीक है, दस आ जाएगा। एच की जो हाइट है, जो ए डी है, इसकी जो हाइट आ जाएगी वो दस, तो ए डी की टोटल हाइट आ गई भैया दस, ठीक है। अच्छा, अब इस हाइट का हमें क्या वो पड़ेगा भाई, यहाँ पे ये काट रहा है, इस पॉइंट को आप ले सकते हो, लेना चाहते हो तो, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो ए डी है उसके आगे हाइट हमें दस। अपनी मर्जी से क्यू से लाइन ड्रॉ करो, क्यू से लाइन ड्रॉ कर दी, पी पे जाके मिल गई ना, सॉरी आर के ऊपर, ये पी लगा लो, आर लगा लो, कोई दिक्कत वाली, ये इसको लगा लो आप पी, इसको लगा लो आर, ठीक है। क्यू से लेके आर, ये जो क्यू आर है ये क्या है, मिड पॉइंट पे है भाई, ये ए बी का मिड पॉइंट है आर और ये इसका, तो जो इसकी लेंथ क्या होती है बाई थ्योरम, इसकी लेंथ होती है इसका हाफ, तो जो आर क्यू है इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, चौबीस बटे में दो, ये हो जाएगी बारह, हाँ जी ये बारह आ गई, अच्छा बारह आ गई। अब अब ट्रायंगल ए बी डी को देखो, ए बी और डी, इस ट्रायंगल को देखो, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है भाई, नब्बे डिग्री का कोण है तो सीधी सी बात है राइट एंगल ट्रायंगल है। P is mid point of B D, ये जो P है ना ये मिड पॉइंट है बी डी का, ये हमने बी डी का मिड पॉइंट लिया है ना कि बी सी का, मैंने गलती से बोल दिया भाई, ये बी डी का मिड पॉइंट है। Okay, R is mid point of A B, R A B का मिड पॉइंट है, ये इसका बी डी का मिड पॉइंट है, और आर से पी को मिलाओ, आर से पी को मिला दिया हमने, तो जो आर पी पैरेलल होगी ए डी के, आर और पी जो है ये पैरेलल होगी ए डी के, ये पैरेलल होगी इसके भैया। अच्छा ठीक है, मान ली हमने बात। अब ये क्यों पैरेलल होगी, बाई मिड पॉइंट थ्योरम से। ओ आर की लंबाई से हाफ होगी, और जो ओ आर है, ओ से लेके आर, ये ओ पॉइंट है हमारा, इसकी जो लेंथ होगी ना वो हाफ होगी बी डी की। तो भाई जो ये ओ आर है ये तो हाफ होगी बी डी की by this triangle, triangle A B D. अच्छा, और जो ये पी आर है ना, पी आर, इसकी जो लेंथ होगी ना वो क्या होगी भाई, ए डी का हाफ होगी। ए डी हमारा आया था दस, दस का हाफ हो जाएगा पाँच, ठीक है भाई। ये आ गई हमारी पी आर की लेंथ आ गई पाँच, समझ में आ गया बाय मिड पॉइंट थ्योरम। देखो भाई ये ट्रायंगल, ठीक है, ये सी, ये बी, ए बी सी मान लो, ये ए, ये बी, ये सी, ये हमारा आर, ये क्यू, ये ए से लेके डी, ये नब्बे डिग्री, और ये पी मिड पॉइंट, ठीक है। इसको यहाँ से मिलाया, इसको यहाँ से मिलाया, ठीक है। हाँ, अच्छा अब क्या भाई, ये नब्बे डिग्री, तो ये नब्बे डिग्री कैसे होगा, ये एच दस है, ये हमारी आ गई पाँच, ये आ गई, ये बारह हो जाएगी हाफ, ये पूरी चौबीस है। तो अब आप एक बात बताओ, ओ, ठीक है, आ, ये पूरी लेंथ तो हमें ये बारह है, ये पाँच है, पाँच बारह तेरह हुई, हु, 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 देखो <laughs> ये ट्रायंगल क्या है, आर पी क्यू, ये पाँच है ये बारह है, तो ये क्या बनेगा, ये तेरह होगी जो पी से लेके क्यू है, राइट एंगल ट्रायंगल, ये पाई वो लग गई ना हमारा ट्रिपलेट लग गया भाई, और ट्रिपलेट लग गया, सीधी सी बात है ये जो ट्रायंगल होगा ये एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा, राइट एंगल ट्रायंगल होगा तो सीधी सी बात है भैया ये नाइन्टी डिग्री होगा या फिर ये नाइन्टी डिग्री होगा, भाई ये नाइन्टी डिग्री होगा, सीधी सी बात है, होगा कि नहीं होगा भाई, ये 90 डिग्री होगा ना, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, और राइट एंगल ट्रायंगल है तो भैया इसकी पी क्यू हमारी आ गई तेरह। अब हमसे पूछा क्या था, तेरह तो नहीं पूछा था, पी क्यू हमसे पूछा क्या था, बी डी प्लस में ए सी, बी से लेके डी प्लस में ए सी, अच्छा नहीं इनका मिड पॉइंट पूछा था ना, तो मिड पॉइंट पूछा था तो पाँच बारह तेरह, अब मिड पॉइंट तो नहीं निकला ये तेरह, इस क्वेश्चन का आंसर कैसे बनेगा? इसको कहते हैं जो लैंग्वेज है क्वेश्चन की वो पजल करने वाला। इसने बोला find the distance between mid point of B D, B D का मिड पॉइंट ये, ए सी का मिड पॉइंट ये, इनके बीच का डिस्टेंस बताना है, तो इनका बीच का डिस्टेंस ही तो निकाला है पाइथा ये ट्रिपलेट से हमने, ये तेरह है, बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। धांसू क्वेश्चन था यार, दिमाग खराब कर दिया, दिमाग का दही कर दिया है, खराब नहीं किया दही कर दिया है। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है आज इस वीडियो का, क्योंकि मैं ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं करना चाहता, बोर हो जाते हैं यार अपन लोग भी मैथ पढ़ पढ़ के, इतने मैथ के चासड़ू नहीं है ना हम। On the plain area there are two vertical towers separated by hundred feet, सौ फीट से परे हैं, दो टावर हैं, सीधी सी बात है। अच्छा, stand on the line joining the base of two towers so that the tip of the tower and tip of the pole, okay, are also on the same line. Same line पे एक पोल भी है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। If the distance between pole from the shorter tower is पिचहत्तर, मान लो शॉर्टर टावर ये है और इससे एक पोल है, उसका जो, अ, हाइट है, उसका जो डिस्टेंस है, इनके बीच का डिस्टेंस है पिचहत्तर। अच्छा, उसके बाद और कुछ बोला है, then what is the length height of the taller tower. एक ये बड़ा टावर है, छोटे और बड़े टावर के बीच में सौ का गैप है, ये बिग टावर हो गया, ये छोटा टावर, ये पोल हो गया, इनको सबसे पहले मिला लो, कुछ तो डायग्राम बनेगा ही, ठीक है।
ये सौ फीट है, ये ना, हाँ, ये डिस्टेंस पे ये पचहत्तर फीट है और इसकी जो लेंथ है वो है सिक्स फीट, ठीक है। ये गिवन है, ये डाटा हमें ऐसा नहीं है मैंने अपनी तरफ से लिख दिया है, पिचहत्तर फीट और एक सिक्स फीट और डाटा कहाँ से लिखा है यार। अच्छा अब आप ये देखो भैया, बेस का जो रेशियो है वो किस में है, बेस का सौ रेशो पिचहत्तर काट दो, पच्चीस तीन पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चार रेशो तीन है। हाँ जी, ये तो बेस हो गया। देखो भाई लोग, ये जो क्वेश्चन है ये ही मैंने गलत लिख रखा है, इसके लिए सॉरी। ये क्वेश्चन कुछ ऐसे था, on a plain area there are two vertical tower separated by hundred feet apart. सौ फीट है, ये एक बड़ा टावर एक छोटा टावर। शॉर्टर जो टावर है उसकी लेंथ हमें बोल रखी थी चालीस फीट, ठीक है, ये गिवन था डाटा, ये चालीस फीट वाला मैंने लिख नहीं रखा। अच्छा, a pole length is six feet, और जो ये छोटा जो पोल है ना इसकी लेंथ हमें बोल रखी है सिक्स फीट, गिवन है ये। Six feet stand on the line joining of the base of two tower, इनका जो बेस है टावर्स का, इनकी जो लाइन ज्वाइनिंग है इनके साथ में ही। अच्छा, so that the tip of tower और tip of the pole are also same line, जो टिप ऑफ टावर है और जो ये पोल इनकी जो ऊपर की टिप है वो सेम लाइन पे, एक ही लाइन पे है। If the distance of pole from the shorter tower, ये पिचहत्तर है और ऊपर ये वाला सौ था, तो what is the height of taller tower, इसकी हाइट बतानी है, बस इतनी सी बात थी, ठीक है भाई। ये था क्वेश्चन आपको समझने वाला जो मैंने आपको भी पढ़ के बताया। इसमें दो तीन लाइन ये मिसिंग थी, सिक्स फीट वाली और चालीस फीट वाली, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बचा। देखो ये छः फीट है, ये चालीस फीट है, है कि नहीं है भाई। अब आप देखो छः फीट से ये चालीस फीट, ठीक है, ये जो चालीस है, चालीस फीट, ये छः फीट से कितना बड़ा है, चौंतीस बड़ा है, है कि नहीं भाई। ये जो पोल, ये जो टावर है, ये इस पोल से कितना बड़ा है, चौंतीस बड़ा है, है कि नहीं है भैया। अच्छा, यहाँ पे जो रेशो है, जो लेंथ का जो बेस है इसका, ये पिचहत्तर और आ, क्या है सौ, चार रेशो तीन। अब भाई यहाँ से तीन चलने पर, भाई यहाँ से हम चले, यहाँ से रेशो की फॉर्म में क्या है, तीन है ना, ये तीन है, ये चार है, तो तीन चलने पर चालीस फीट हो गई है भाई, तीन कदम चलने पर चालीस फीट होती है, लेकिन इस पोल से इस जो हाइट है ये छः फीट है, तो यहाँ से चलने पर कितना बढ़ा होगा, ये छः से बढ़ा होगा ना कि जीरो से बढ़ा होगा, छः से बढ़ा होगा ना, ये छः से कितना बढ़ेगा भैया, चौंतीस बढ़ा। समझ रहे हो आप बात को, ध्यान से समझो जो मैं आपको कहना चाह रहा हूँ। अगर मैं ना भी समझा पाऊँ फिर भी आप अपने दिमाग से कोशिश करना। ये जो छः है ये चालीस फीट से मतलब कितना बढ़ा होगा, मतलब ये जो चालीस फीट है ये छः से कितना बढ़ा, चौंतीस बढ़ा। यहाँ पे आप देखोगे रेशो तीन, अब जो तीन कदम चलने पर चौंतीस बढ़ा, बढ़ा कि नहीं बढ़ा भाई, हाँ तीन कदम चले हम और ये चौंतीस बढ़ गया, क्योंकि ये छः था, छः के बाद हम चौंतीस जोड़ेंगे तो चालीस हो जाएगा, चौंतीस बढ़ा। अच्छा, उसके बाद ये चार है, चार है ना, तो मतलब तीन में, तीन कदम में एक कदम और जोड़ा तो कितने हो गए, चार कदम, चार कदम हो गए भाई। तो एक कदम और बढ़े, एक कदम बढ़ने के बाद कितना और बढ़ेगा भाई, तो चौंतीस बटे तीन। आया समझ में भाई, चौंतीस बटे तीन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा एक कदम चलने पर? भाई तीन कदम चले चौंतीस बढ़ा, एक कदम और चले, क्योंकि एक कदम और चलेंगे फिर हम चार पे पहुंच जाएंगे, तो एक कदम चलने पे कितना बढ़ेगा, चौंतीस अपॉन में तीन। बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? हाँ भाई बिल्कुल बढ़ेगा। और अगर ये बोल दे कि चार कदम और चलने पर कितना बढ़ेगा, तो चार कदम हम यहाँ पे तो एक बढ़ा, ठीक है, फिर हम अगर चार कदम और पूरे चल जाएं तो कितना बढ़ेगा भाई, तो चालीस प्लस में चौंतीस अपॉन में तीन गुना में चार, ठीक है। अब आपको समझ में आई चालीस क्यों कहाँ से आया भाई, एक तीन कदम बढ़ने पे चालीस, ठीक है, चौंतीस बढ़ा, फिर एक कदम और अगर हम बढ़ेंगे तो कितना बढ़ेगा भाई, चौंतीस अपॉन में चालीस। भाई ये तीन कदम बढ़ने पर चौंतीस बढ़ा, एक कदम बढ़ने पे कितना भाई, चौंतीस अपॉन में तीन, ये बढ़ेगा। और ये कितना है भैया, चार कदम, ये तीन है ये चार, तो चार कदम बढ़ने पर कितना बढ़ेगा, तो चालीस प्लस में चालीस, ये तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, चालीस प्लस में चौंतीस, चौंतीस जो बढ़ा था उसका हाफ, चौंतीस बटे तीन गुणा में चार, ये बढ़ेगा। तो ये बढ़ेगा तो भाई किसको सोल्व करो कितना आ जाएगा, कुछ कट रहा है इस पर, हाँ कट तो नहीं रहा भैया, काट चार चौक सोलह और चार तीन बारह और एक तेरह, एक सौ छत्तीस आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा चालीस प्लस में एक सौ छत्तीस अपॉन में तीन। एलसीएम एलसीएम लेके कुछ कट रहा है, अप्रोक्स वैल्यू आएगी, तीन से काट दो, तीन चौक बारह, तीन पाँच पंद्रह, फिर एक तीन तीन नौ, ठीक है, ये कुछ आएगा पिचासी पॉइंट समथिंग आएगा। तो ऑप्शन में है पिचासी पॉइंट, पिचासी है, पॉइंट में तो है नहीं, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई ये, यहाँ पे हमें समझना चीज़ चाहिए कि चालीस कैसे बढ़ा, चालीस, ठीक है, और भाई प्लस में फिर एक कितना, एक कदम पे कितना बढ़ रहा है, एक कदम पे बढ़ रहा है चौंतीस बटे तीन, ठीक है भाई, हमने यहाँ से निकाला है एक कदम पे बढ़ने का, और कितना कदम और बढ़ाना है, चार कदम गुणा में चार कर दिया, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखना, मैं इसको स्टार मार्क कर देता हूँ। तो आज हम इस वीडियो में गाइस इतने क्वेश्चन करते हैं। Thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।